आज की वीडियो में 159 के प्राइम फेक्टर्स निकालेंगे प्राइम फेक्टर्स निकालने से पहले आपको प्राइम नंबर क्या होते हैं यह पता होने ज़रूरी है वह है नंबर जो 1 से डिवाइड हो या फिर कुद अपने आप से डिवाइड हो कहलाएंगे प्राइम नंबर कहलाएंगे कुछ एक्सांपल लिख देता हूं मैं 2357 अब आपको फैक्टर्स पता होना चाहिए फैक्टर्स कैसे निकालते हैं उसके बाद आपको प्राइम फैक्टर अपने आप पता चल जाएगा तो मैं 159 के पहले फैक्टर्स निकाल लेता इसके आद मुझके मुझे इसके प्राइम फैक्टर्स पता चल जाएंगे तो स्टार्ट करते हैं 35 जा 15, 33 जा 9, 53 जा 3 1 जा 53 जा 53 जा 53 हो क्योंकि प्राइम नंबर है अब इसमें करते हैं कि जितने भी फैक्टर्स आए है उसमें उन नंबर्स में आप चूस किजिए कि कौन कौन से नंबर प्राइम नंबर है 3 एक प्राइम नंबर है टिक कर लिया 53 बे एक प्राइम नंबर है ये भी टिक कर लिया इन प्राइम नंबर का फिर आपस है मल्टिप्लाई कराया जाता है और मल्टिप्लाई कराने पिर हमको रिजल्ट वही मिलना चाहिए जिसका आपको प्राइम फेक्टर निकालना है तो मुझे रिजल्ट वहीं मिल गया जिसका मुझे प्राइम फेक्टर निकालना था इसका मतलब 353 अब 159 के प्राइम फेक्टर होंगे